Unnao rape पीड़िता की 6 दिसंबर की रात को दिल्ली के सफदरगंज अस्पताल में मौत हो गई। इधर देश भर में उन्नाव रेप कांड के आरोपियों को हैदराबाद एनकाउंटर की तरह सजा देने की मांग की जा रही है। इस पर दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति ने मांग की है कि Unnao Rape Case में आरोपियों को एक महीने के अंदर फांसी देना चाहिए। वहीं पीड़िता के पिता ने कहा कि प्रशासन ने बेटी की मौत की जानकारी नहीं दी। पीड़िता के पिता ने कहा कि जिस तरह हैदराबाद कांड के आरोपियों को मारा गया, ऐसे ही हमारी बेटी के दरिंदों को दौड़ा दौड़ा कर मारा जाना चाहिए या फिर फांसी की सज़ा दी जानी चाहिए। उन्होंने कहा कि आरोपियों को सज़ा मिलने के बाद बेटी की आत्मा को शांति मिलेगी। गौरतलब है कि उन्नाव बिहार थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले एक गांव की युवती के साथ दुष्कर्म हुआ था। इसके बाद दो नामजद आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेजा गया था। युवती इसी मामले की पैरवी के लिए गुरुवार को रायबरेली जा रही थी। गुरुवार तड़के करीब चार बजे पीड़िता रायबरेली जाने के लिए ट्रेन पकड़ने बेसवारा स्टेशन के लिए निकली थी। तभी गांव के बाहर खेत में दोनों आरोपी व उनके तीन साथियों ने उसके ऊपर पेट्रोल डालकर आग लगा दी। इसके बाद उपचार के दौरान सफदरगंज अस्पताल में उसकी मौत हो गई।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.